Hello greetings to all of you, welcome to Him Rakshak. तो स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। आप सभी को पता है hp police की वैकेंसीज जो हैं, कल या परसों हमने एक वीडियो डाली थी, आपने सुन लिया होगा कि आपकी मार्च से पहले पहले सीएम जी का कहना है कि ये भर्ती होगी। तो हमने आज से एक नई Mock Test पेपर सीरीज़ आपके लिए स्टार्ट करी है। तो इस सीरीज़ को जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक जरूर देखिएगा। आगे आगे धीरे धीरे आपको फुल Mock Test पेपर भी him rakshak पर प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है जी। आपको him rakshak पर तैयारी क्यों करनी चाहिए? क्योंकि देखिए, मेरी सिलेक्शन 2019 में hp police में हुई थी। इसके अलावा 2021-22 में जो बैच गया है, न्यू बैच, इसमें भी हमारे बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने him rakshak पर तैयारी करी थी और सिलेक्शन ली थी। इसलिए आपको him rakshak पर तैयारी जरूर करनी चाहिए और ये free of cost mock test paper जरूर अटेम्प्ट करने चाहिए। आपके लिए पहला Mock Test पेपर आपके सामने रहा और जितने भी आपको इसमें क्वेश्चन करवाए जाएंगे, एंड ऑफ द वीडियो आपका अपना अपना स्कोर बताना जरूरी है। ठीक है जी। आपके सामने रहा आपका पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन के साथ साथ आपके जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे वो भी आज की वीडियो में आपको बताए जाएंगे। चलो अटेम्प्ट कीजिए अपना पहला प्रश्न। मुस्लिम लीग ने किस वर्ष में पाकिस्तान के प्रस्ताव को अपनाया था? बताओ जी। सोच लेना है पहले, आंसर को टिक लगाने से पहले अच्छे से तो ही टिक लगाइएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. ठीक है, 1940 लाहौर। समझ गए। अब आपको यदि पूरी तारीख पूछ ली जाए तो ध्यान में रखिएगा, तेईस मार्च, 23 मार्च 1940 को लाहौर में मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान प्रस्ताव को अपनाया था। देखिए, बाद में ये पाकिस्तान प्रस्ताव कहा जाता है, इससे पहले ये देख रहे हो ना अब पाकिस्तान प्रस्ताव, इससे पहले इसे लाहौर प्रस्ताव के नाम से जाना जाता था। ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब बार-बार डिस्कशन हो रही है Muslim League, Muslim League, Muslim League. Question ये भी आता है कि मुस्लिम लीग जो है इसकी स्थापना कब हुई थी, तो आपको याद रखना है 1906 में हुई थी। ठीक है, कब हुई थी? 1906 में हुई थी, 1906 में हुई थी। ठीक है जी। अब पाकिस्तान प्रस्ताव या फिर लाहौर प्रस्ताव एक ही चीज है। इसको प्रस्तुत किसने किया था? इसको प्रस्तुत किसने किया था? तो याद रखिएगा, इसको प्रस्तुत किया था मोहम्मद अली जिन्ना ने। ठीक है, इनको कायदे आजम भी कहा जाता है। कायदे आजम का मतलब क्या होता है? कायदे आजम का मतलब होता है महान नेता। ठीक है, आपको ये बात हुई क्लियर, मुस्लिम लीग 1906 में स्थापित हुई थी और जो मोहम्मद अली जिन्ना थे वो 1916 में इसके अध्यक्ष बनते हैं, मुस्लिम लीग के अध्यक्ष बनते हैं। ये चार पांच क्वेश्चन बार बार एग्जामिनर पूछता है तो आपको क्लियर हो चुके होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रहा, धनुषकोडी का कनेक्टिंग पॉइंट है या फिर धनुष धनुषकोडी जो है वो किसका कनेक्टिंग पॉइंट है? जवाब दीजिए। शाबाश, बहुत अच्छे। इस प्रश्न का सही उत्तर है ये कनेक्टिंग पॉइंट है हिंद महासागर और बंगाल खाड़ी का, बंगाल की खाड़ी का। याद रखिएगा। इसका नाम धनुषकोडी क्यों पड़ा? आप सभी को पता है राम और रावण जो थे उनमें क्या था कि रावण का एक भाई था, ठीक है, रावण का एक भाई था विभीषण। विभीषण ने राम जी से अनुरोध करा था कि अपना धनुष से जो आपने सेतु बनाया है इसे तोड़ दीजिए, ठीक है। तब राम जी ने अपने धनुष की एक छोटी सी टक्कर से पूरे सेतु को तोड़ दिया था, ठीक है जी। तो ही अभी आपको नहीं देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, ये देख सकते हो आप धनुषकोडी का चित्र। नेक्स्ट, कौन सा भारतीय बायोस्फीयर यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व की सूची के विश्व नेटवर्क के ग्यारहवें स्थान पर बन गया है? बताओ जी, काफी आसान क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Kanchenjunga biosphere reserve. अब बात आती है कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व है कहाँ, तो आपको याद रखना है ये सिक्किम में है। कहाँ है? सिक्किम में। यदि इसकी समुद्र तल से ऊंचाई पूछ ली जाए तो आपको याद रखना है 1220 मीटर, 1220 मीटर। और कहाँ है, जल्दी से मेरे साथ साथ रिपीट कीजिए, ये कहाँ है? कंचनजंगा कहाँ है? ये आपका सिक्किम में है। इसके अलावा पूछ लिया जाता है नीलगिरी कहाँ है, ये आपको याद रखना है ये पहला बायोस्फीयर रिजर्व है, ये पहला बायोस्फीयर रिजर्व है और 1986 को स्थापित किया गया था, 1986 को स्थापित किया गया था और तमिलनाडु में है, ठीक है जी, रहेगा याद। अब next Agastya Malai, Agastya Malai national park कहाँ है? ये केरला और तमिलनाडु में है, ये देख सकते हो। अगस्त्यामलाई नेशनल पार्क कहाँ है? ये तमिलनाडु और केरला की सीमा पर है, याद रखिएगा। इसके अलावा पूछा जाता है रण का कच्छ, सॉरी कच्छ का रण मैदान, ये कहाँ है? ये आपका गुजरात में है। इसके अलावा पूछ लिया जाता है भीतरकनिका नेशनल पार्क, बार बार पूछा जाता है ये भीतरकनिका नेशनल पार्क, ये उड़ीसा में है, ठीक है जी। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा चल रहा है? क्वेश्चन नंबर फोर्थ चल रहा है। जल्दी से जवाब देने की कोशिश करो। Which of the following is suitable definition for archipelago? द्वीप समूह की उपरोक्त अपनी परिभाषा बतानी है आपको। क्या होता है द्वीप समूह? द्वीप समूह होता है आपका option B is the correct answer, एक श्रृंखला या फिर द्वीपों का समूह एक साथ समूहीकृत। ठीक है, B is the correct answer, ये इसकी डेफिनेशन हो गई। ठीक है जी, ये देख सकते हो आप, इसे कहते हैं archipelago, means chain of Iceland, chain of island, sorry chain of island. देख सकते हो आप, ये आपका एक आइलैंड है, ये एक आइलैंड है, ये एक आइलैंड है, बिल्कुल चेन जैसा बन रहा है ना, माला जैसी बन रही है। इसे ही हम कहते हैं आर्चीपेलागो या फिर द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रहा, भारत का स्थायी अनुसंधान स्टेशन दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? काफी अच्छा क्वेश्चन है और बार बार एग्जाम में आ चुका है ये, ट्रिपल स्टार से मार्क कीजिएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, Antarctica. देखिए याद रखिएगा, भारत का स्थायी अनुसंधान स्टेशन दक्षिण गंगोत्री आपका अंटार्कटिका में है। इसके अलावा मैत्री भी अंटार्कटिका में है। ठीक है, मैत्री स्टेशन भी आपका अंटार्कटिका में है। ये देख सकते हो आप, यहाँ अंटार्कटिका में सभी को पता है कि बर्फ ही बर्फ रहती है, पूरा पूरा साल बर्फ रहती है। यहाँ पर है ये दक्षिण गंगोत्री हमारा इंडियन रिसर्च बेस। ठीक है जी, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने रहा, संवैधानिक सभा का सलाहकार या फिर संवैधानिक सलाहकार कौन था? Who was the Indian sorry who was the constitutional adviser to constitutional assembly? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the sorry B is the correct answer, B N Rao. ठीक है, बी एन राव हमारी संविधान सभा का सलाहकार कौन थे? बी एन राव। ठीक है, ये तब के आईसीएस ऑफिसर थे, मैंने आईएएस नहीं बोला, आईसीएस ऑफिसर थे। ठीक है, आईसीएस ऑफिसर तब, जैसे अब चलते हैं ना आई आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, ये चलते हैं, तब चलता था जब ब्रिटिश टाइम हुआ करता था। इससे पहले जब अंग्रेजों का टाइम हुआ करता था तब चलता था आईसीएस। ठीक है, इंडियन सिविल सर्विसेज। चलो जी, ये देख सकते हो आप, बी एन राव ये थे। नेक्स्ट है, Economic growth is usually coupled with, आर्थिक विकास आमतौर पर साथ होता है, किसके साथ होता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, मुद्रास्फीति। देखिए बार बार आपके इकोनॉमिक्स में दो टर्म्स आती हैं, एक होती है इन्फ्लेशन, एक होती है डिफ्लेशन। इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को हम कहते हैं मुद्रास्फीति और डिफ्लेशन को हम कहते हैं अपस्फीति। अब ये होता क्या है, इसे एक आसान डेफिनेशन या फिर आसान शब्दों में समझ लो कि जो आपकी मुद्रास्फीति होती है ना, इसमें क्या होता है, इसमें आपकी गुड एंड सर्विसेज या फिर वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें बढ़ती जाती हैं, ठीक है, बढ़ती जाती हैं, बढ़ती जाती हैं, बढ़ती जाती हैं। अपस्फीति या फिर डिफ्लेशन क्या होता है, इसमें गुड एंड सर्विसेज वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें जो है वो घटती जाती हैं। दोनों रिवर्स में है, काफ़ी आसान है, ठीक है। इकोनॉमिक्स की टर्म्स ना बिल्कुल आसान शब्दों में समझो। क्या बोला मैंने, मुद्रास्फीति क्या होती है? मुद्रास्फीति जो है इसमें क्या होता है, इसमें वस्तुएं और सेवाओं की कीमतें बढ़ती जाती हैं, लगातार बढ़ती जाती हैं। नेक्स्ट सी क्या है, अपस्फीति। अपस्फीति क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें सेवाओं और जो आपकी गुड्स एंड सर्विसेज हैं, जिसे हम वस्तुओं और सेवाएं बोलते हैं, इनकी कीमतें घटती जाती हैं, ठीक है जी। इसमें कीमतें घटती हैं, ऊपर वाली मुद्रास्फीति में कीमतें बढ़ती हैं, ठीक है। दोनों में अंतर ये है। डेफिनेशन आपको क्लियर हो चुकी होगी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा चल रहा है, क्वेश्चन नंबर चल रहा है आपका एट्थ प्रश्न, ठीक है। भारतीय इतिहास का कौन सा संदर्भ निम्नलिखित में से कौन भविष्य में बुद्ध हैं, अभी तक दुनिया के बचाने के लिए, दुनिया को बचाने के लिए नहीं आया है? कौन कहलाएंगे हमारे भविष्य के बुद्ध या फिर भविष्य फ्यूचर बुद्धा, फ्यूचर बुद्धा? तो इनका नाम है मैत्रेय, ठीक है। Option C is the correct answer, Maitreya. देखिए इनके तीन चार नाम हैं, वो भी आपको पता होना चाहिए। जैसे हो गया मैत्रेय, एक नाम है मैत्रेय, एक नाम है मैत्रेय, ठीक है, मैत्रेय, य और य, ठीक है। फिर एक नाम है इनका मिथारी, ठीक है। ऑप्शन में यदि ये आपको तीनों में से कोई भी आ जाए तो आपको वही टिक लगाना है जो ऑप्शन में आए। जैसे मैत्रेय आ गया, फिर मैत्रेय आ गया, फिर आपका मिथारी आ गया। ये हैं भविष्य के बुद्धा। जो असली बुद्धा थे हमारे महात्मा बुद्ध, उनका नाम पूछ ली जाए, उनके भी दो नाम हैं, एक है तथागत, एक है आपका शाक्य मुनि। मैंने पहला नाम बोला, इनका नाम जो असली थे महात्मा बुद्ध, इनका नाम पहला था तथागत, दूसरा था शाक्य मुनि, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रहा, यूनगढ़, यून जंगर, जंगढ़ शिलालेख किस सम्राट से संबंधित है? जंगढ़ शिलालेख बताओ बताओ बताओ, शाबाश। इसे हम बोलते हैं जनगढ़ बोल लो या जूनागढ़ बोल सकते हो, जूनागढ़, ठीक है, जूनागढ़। तो ऑप्शन आपका हो जाएगा D is the correct answer, जो जूनागढ़ या फिर इसे ही बोलते हैं हम गिरनार शिलालेख, गिरनार शिलालेख, ठीक है, गिरनार शिलालेख बोल लो या फिर जनगढ़ बोल लो या फिर जूनागढ़ बोल लो, बात एक ही है, ठीक है, एक ही शिलालेख है। किससे संबंधित है? ये आपके रुद्रदामन से संबंधित है। रुद्रदामन भी देख लो कैसे लिखते हैं, रुद्रदामन, ठीक है, इस राजा से संबंधित है ये शिलालेख। इसके अलावा ये शिलालेख है कहाँ? यदि जूनागढ़ आ गया, जनगढ़ आ गया या फिर गिरनार आ गया, एक ही शिलालेख के नाम है ये सारे के सारे, ये आपके गुजरात में है, ध्यान में रखिएगा। चलो नेक्स्ट, ये है आपका ये शिलालेख, ठीक है। चलो जी, आपके सामने रहा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आज की वीडियो का, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपने बार बार सुना होगा रावी क्रॉप्स, खरीफ क्रॉप, ये कौन कौन सी होती हैं आपको पता होगा। तो बताइए इस प्रश्न का कौन सा सही उत्तर होगा? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Rabi में आता है wheat, potato, gram, mustard. Kharif में आता है paddy, jute, sugarcane, corn, ज्वार, बाजरा और मेज। इसके अलावा प्रश्न किस प्रकार से आते हैं, यदि आपको पूछ लिया जाए कि राबी क्रॉप को और क्या कहते हैं, तो राबी क्रॉप को हम विंटर क्रॉप भी कहते हैं। फिर नेक्स्ट प्रश्न पूछ लिया जाए खरीफ क्रॉप को क्या है, क्या कहते हैं, खरीफ क्रॉप को हम मानसून क्रॉप भी कहते हैं, ठीक है जी। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट, राबी क्रॉप जो है जे इनकी बुआई कब होती है, मीन्स इनको हम उगाते कब हैं, तो याद रखिएगा मई जून में राबी क्रॉप उगाई जाती, बुआई जाती है, मीन्स स्नो की जाती है, स्नो की जाती है, बोई जाती है, ठीक है। और खरीफ क्रॉप को हम अक्टूबर नवंबर को बोते हैं, ठीक है। दूसरी बात कि राबी क्रॉप को हम काटते कब हैं, रबी क्रॉप को हम काटते कब हैं? तो अक्टूबर नवंबर को हम काटते हैं, ठीक है। खरीफ क्रॉप को हम कब हम काटते हैं? तो याद रखिएगा हम अप्रैल मई में खरीफ क्रॉप को काटते हैं। ये सारे के सारे प्रश्न बनते हैं तो आपको पता होना चाहिए। आपके सामने रहा नेक्स्ट प्रश्न, Which of the following region is famous for lion tailed macaque? बताओ, शाबाश। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Western Ghat of Kerala. Kerala के पश्चिम घाट में ये पाया जाता है शेर पूंछ वाला मैकैक। ठीक है जी, आपको याद रखना है केरला में है कहाँ, ये प्रॉपर लोकेशन कहाँ है इसकी, तो केरला के साइलेंट वैली नेशनल पार्क में ये पाया जाता है लॉयन टेल्ड मकैक। ठीक है, ये आप शक्ल देख सकते हो इसकी, ऐसा दिखता है ये। यदि आपको कहीं दिख जाए तो आप पहचान लेना कि ये इस प्रकार से दिखता है लॉयन टेल्ड मकैक। यदि इसका साइंटिफिक नेम पूछ लिया जाए तो मकाका सिलेनस, ये याद रखना है। इसको और किस नाम से जाना जाता है? इसको और जाना जाता है वैंड्रूज के नाम से। ठीक है, वैंड्रूज के नाम से। कहाँ पाया जाता है? साइलेंट वैली नेशनल पार्क में पाया जाता है। कहाँ? केरला में, केरला के वेस्टर्न घाट्स में। चलो जी, आपके सामने रहा आपका नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान को क्वासी संघीय के रूप में वर्णित करता है? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को क्वासी फेडरल किसने कहा था? तो याद रखिएगा इस बंदे का नाम KC Wheare. Option B is the correct answer, KC Wheare. ठीक है जी, केसी वियर इनका नाम था। तो अब बात आती है यार क्वासी फेडरल क्या होता है। बंदे आपको पढ़ाकर तो चले जाते हैं, बट थोड़ी सी पता तो हो कि क्वासी फेडरल होता क्या है। तो याद रखिएगा क्वासी फेडरल जो है, सबसे पहले आपको याद रखना है, कोई भी आपका संविधान हो, या तो होता है संघीय या तो होता है एकात्मक। ठीक है, मैंने क्या बोला, कोई भी आपका संविधान हो ना, कोई भी संविधान हो, कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन हो, या तो वो होगा, या तो वो होगा संघीय, या तो वो होगा एकात्मक। ठीक है जी, हमारा संविधान संघीय भी है और एकात्मक भी है, तो ही ये हमारा क्वासी फेडरल है।
ठीक है, दोनों क्वालिटी है इसमें, एकात्मक भी है और संघीय भी है। अब बात आती है यार संघीय की, हम किस प्रकार से बोल सकते हैं कि कोई भी संविधान जो है वो हमारा संघीय है। यही बात आ रही है ना, यही डाउट आ रहा है ना आपको कि कोई भी संविधान हम कैसे कहते थे। मैंने आपको पहले बोला कि क्वासी फेडरल क्या होता है। क्वासी फेडरल होता है जो थोड़ा सा थोड़ा सा संघीय हो और थोड़ा सा एकात्मक हो, या फिर एकात्मक और संघीय हो, मीन्स मिक्सचर हो। ठीक है, अब हमें समझना चाहिए कि आपका संघीय कौन सा संविधान होता है, जिसमें आपका संघीय वे संविधान होता है जिनमें केंद्र और राज्य की शक्तियों का बंटवारा हो, वो संविधान संघीय संविधान होता है। ठीक है, और जो लिखित संविधान हो वो संघीय संविधान होता है, जिसमें दो सदन हो वो संघीय संविधान होता है। फिर आपका स्वतंत्र न्याय न्यायपालिका हो वो संघीय संविधान होता है। दूसरा वर्ड मैंने बोला एकात्मक। एकात्मक संविधान कौन सा होता है? एकात्मक संविधान होता है राज्य में जिसके भी राज्यपाल हैं, जैसे इंडिया में सभी को पता है कि हमारे राज्यों में राज्यपालों की भर्ती भी होती है, मीन्स राज्यपालों की नियुक्ति भी होती है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति की जाती है। तो ये संविधान का एकात्मक रूप है। तो हमारा संविधान संघीय भी हुआ और एकात्मक भी हुआ। तो ऑप्शन कौन सा बोला मैंने? B is the correct answer. किसने कहा था भारतीय संविधान को क्वासी संघीय या फिर क्वासी फेडरल? तो ये कहा था केसी वियर ने। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने रहा, the term dash was added by constitutional amendment act in preamble. इसमें सिंपल सा आपको पूछा गया है कि ऐसा कौन सा शब्द है जो किस संविधान संशोधन के तहत प्रस्तावना में जोड़ा गया था। सबसे पहले ये जान लो कि हमारी प्रस्तावना में टोटल तीन शब्द ऐड किए गए थे। तीन शब्द ऐड किए गए थे कौन से संविधान संशोधन द्वारा? फोर्टी सेकेंड संविधान संशोधन द्वारा हमारे संविधान में टोटल तीन शब्द ऐड किए गए थे। फोर्टी सेवन, फोर्टी सेकेंड बोला मैंने, फोर्टी सेकेंड कब हुआ था? 1976 में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी, 1976 में हुआ था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। और वो तीन शब्द कौन-कौन से थे? वो तीन शब्द कौन-कौन से थे? पहला था समाजवादी या फिर समाजवाद, दूसरा था पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, तीसरा था अखंडता। कौन-कौन से? समाजवाद, अखंडता, पंथ निरपेक्ष। ठीक है, समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, जैसे मर्जी बोलो, मेरे साथ साथ रिपीट किया करो। अगर आपको पेपर में आ जाए ना तो फिर क्या करोगे, रिपीट करो। समाजवाद, अखंडता और पंथ निरपेक्ष। बोलो शाबाश। समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। कौन सा संविधान संशोधन था? फोर्टी सेकेंड या फिर बतालीसवां उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, 1976 में हुआ था। रहेगा याद? कौन सा शब्द था? समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, तीन शब्द ऐड किए गए थे प्रस्तावना में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका साइंस का क्वेश्चन है। A concave lens always form an image which is, जो हमारा अवतल लेंस होता है वो कौन सी छवि बनाता है? तो इसमें काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा ये बनाता है आपका वर्चुअल और इरेक्ट इमेज। ठीक है, आप सभी को पता होगा हमारे लेंस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कनकेव लेंस, दूसरा होता है कन्वेक्स लेंस, दूसरा होता है कन्वेक्स लेंस। नोट कर लो, पहला होता है कनकेव लेंस, दूसरा होता है कन्वेक्स लेंस। कनकेव लेंस जो है वो इमेज कौन सी बनाता है? वर्चुअल और इरेक्ट। ठीक है, दूसरा मैंने बोला कन्वेक्स लेंस, नोट करो spelling C O N V E X. ठीक है, जो नोट्स बना रहे हैं C O N V E X, Hindi वाले लिख लो, उसे बोलते हैं उत्तल लेंस। ठीक है, उत्तल लेंस ये छवि बनाता है आपका रियल और इन्वर्टेड। रियल और इन्वर्टेड बनाता है कन्वेक्स और कनकेव बनाता है वर्चुअल और इरेक्ट। रहेगा याद, कनकेव, वर्चुअल और इरेक्ट, कन्वेक्स, रियल और इन्वर्टेड। ठीक है, नेक्स्ट काफी आसान क्वेश्चन है, ट्रिपल स्टार वाला क्वेश्चन है, इसमें कंफ्यूजन होती है आप सभी को, तो अटेम्प्ट कीजिए क्वेश्चन को। Which of the following is not a natural polymer? Note पूछा है, नहीं है नेचुरल पॉलीमर। वूल है, सिल्क है, लेदर है, तो option D is the correct answer. ठीक है, जो नाइलॉन है वो आपका सिंथेटिक पॉलीमर है। ठीक है, नाइलॉन जो है वो आपका सिंथेटिक पॉलीमर है। नेक्स्ट प्रश्न, इना एनमोफिली, एनमोफिली जो है वो किससे पोलिनेटेड होता है? एनिमोफिली, एनिमो सभी को पता है, ये आपका जो रूट वर्ड है एनिमो, एनिमो रूट वर्ड है विंड का, तो option B is the correct answer. Root word के तहत भी आप याद रख सकते थे, इंग्लिश का रूट वर्ड है एनिमो, एनिमो हवा के लिए यूज होता है, तो option B is the correct answer, wind is the correct answer. Next, Pearl is mainly made up of which among the following? मोती मुख्यतः निम्नलिखित में से किससे बना होता है? तो मोती बना होता है आपका calcium carbonate. Option C is the correct answer, calcium carbonate, option आपका सी करेक्ट हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका question number 18, azolla gives a good fertiliser when mixed with. Azolla dash मिश्रित होने पर एक अच्छा जैव उर्वरक देता है, किसके मिश्रित होने पर? तो option A is the correct answer, blue green algae जब भी एजोला में मिक्स होता है तो एक गुड फर्टिलाइजर, बायो फर्टिलाइजर ये बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट, गांधार कला डैश का संयोजन है, Gandhara art is combination of, तो याद रखिएगा Indo Greek is the correct answer, B is the correct answer. ये है, आप देख सकते हो गंधारा कला, ऐसे छोटी छोटी इमेजेस जो हैं वो बनाई जाती हैं इस कला में, इस आर्ट में, छोटी छोटी इमेज। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, लास्ट प्रश्न है, याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट साइंस का प्रश्न है, ट्रिपल स्टार वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है। ट्रिपल स्टार से मार्क कीजिए और रीड करने की कोशिश करो। Which of the following elements are commonly found in most fertilizers? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सामान्यतः अधिकांश उर्वरकों में पाया जाता है? Option C is the correct answer, nitrogen, potassium, phosphorus. ये तीन एलिमेंट है जो मैक्सिमम फर्टिलाइजर्स में पाए जाते हैं। कौन कौन से? नाइट्रोजन, पोटाशियम, फास्फोरस, ठीक है। ये थे आपके क्वेश्चन। टोटल हमने क्वेश्चन किए हैं 20 क्वेश्चन, ठीक है, 20 क्वेश्चन। बताओ आपके 20 में से कितने मार्क्स आए हैं। यदि आपके 7 मार्क्स आए हैं, 8 मार्क्स आए हैं तो भी आपको बताने हैं, ठीक है। मेरे को रिजल्ट आपको पता होना चाहिए ना, मेरे को कितने आए रिजल्ट है आपका। और जो भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट आज की वीडियो में करवाए गए हैं वो आपने नोटबुक पर ज़रूर नोट करने हैं, क्योंकि इसी से आपको पुलिस में फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। देखिए यूट्यूब के अलावा यूट्यूब के अलावा हम 3 सोशल मीडिया हैंडल्स पर और भी हैं, जैसे हो गया हमारा व्हाट्सएप, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम, इन और इसके अलावा फेसबुक। फेसबुक अगर आप चलाते हो तो इन सभी का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यहाँ पर आएँ और हमें फॉलो, सब्सक्राइब जहाँ पर भी आपको करना चाहिए, because आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सभी पर अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन दी जाती है, इसलिए यहाँ पर भी हमें फॉलो, लाइक, कमेंट सब कुछ यहाँ पर भी आपको करना चाहिए, ठीक है।
अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो आपको बता दूं, आने वाली hp police की भर्ती की जो भी तैयारी होगी आपको Him Rakshak पर करवाई जाएगी। इसलिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो वीडियो को, और वीडियो को कम से कम एक स्टूडेंट को 20 से 30 बच्चों को ज़रूर शेयर करना है, ताकि उनको भी पता चलना चाहिए कि आपको पुलिस की तैयारी कौन करवा रहा है जो ऑलरेडी पुलिस में है। शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो में और अच्छा सा कमेंट करो कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और जो भी आपको अपकमिंग वीडियो चाहिए वो भी आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतानी बताना है, ठीक है। और अपना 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 स्कोर भी बताना है और अपनी अपनी सुजेशन भी देनी है, ठीक है। जल्द ही आपको यहाँ पर फुल Mock Test पेपर, जैसे आपको पता होगा एचआरटीसी का एग्ज़ाम हुआ था, वहाँ पर भी आपको फुल Mock Test पेपर प्रोवाइड किए गए थे। यहाँ आपको जब पटवारी की भर्ती होगी तब उसके फुल Mock Test पेपर मिलेंगे। फिर जब पटवारी के अलावा पुलिस की आएगी, जेल वार्डर की आएगी, फॉरेस्ट गार्ड की आएगी, उन सभी के फुल Mock Test पेपर भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।